Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए Current Affairs का अगला सीरीज शुरू करते हैं। हॉर्नबिल महोत्सव, हॉर्नबिल महोत्सव जो है मनाया जाता है। कहाँ पर मनाया जाता है? नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल महोत्सव। और कौन सा संस्करण है? ट्वेंटी थ्री, तेईसवां संस्करण है। उद्घाटन किसने किया? उपराष्ट्रपति ने किया। भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस तिथि से या किस तिथि को ग्रहण किया? भारत जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है वर्तमान में, और ये किस तिथि को ग्रहण किए? एक नवंबर 2022 को इसकी अध्यक्षता, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत ने ग्रहण कर लिया है और अगले एक बार, एक वर्ष तक जो है भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा। और इसका थीम जो है, विषय जी ट्वेंटी विषय जो है एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। अग्नि योद्धा द्विपक्षीय अभ्यास 2022 या अग्नि वॉरियर द्विपक्षीय अभ्यास 2022 का आयोजन का संस्करण कौन सा है? ये बारहवां संस्करण है। स्थान देवलाली महाराष्ट्र। किसके बीच हुआ? भारत और सिंगापुर। भारत तटरक्षक बल के उन्नत हल्के helicopter M K third squadron eight four zero S Q N को किस स्थान पर कमीशन किया गया? तो ये कमीशन किया गया है चेन्नई। विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है एक दिसंबर को, और ये 1988 से एक दिसंबर को विश्व स्तर पर मनाया जा रहा है। उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठासी से जो है विश्व एड्स दिवस जो है मनाया जा रहा है, विश्व एड्स दिवस मनाया जा रहा है। और इस वर्ष जो इसका थीम था या विषय, समानता। इस वर्ष इसका थीम समानता है। विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया गया और इस वर्ष इसका विषय है समानता। दिव्य कला मेला 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? नई दिल्ली में। कब किया जाएगा? हाँ, नेक्स्ट, महाधन वर्ष, महाधन वर्ष।
यह वर्षा होगा। महाधन वर्षा नई सावधि जमा फिक्स्ड डिपॉजिट योजना को किसके द्वारा शुरू किया गया? तो ये बैंक ऑफ महाराष्ट्र के द्वारा शुरू किया गया। पहला राष्ट्रीय भाला दिवस कब मनाया गया? सात अगस्त 2022 को। उत्तर पूर्व ओलंपिक्स के दूसरे संस्करण की मेजबानी किस राज्य द्वारा की गई? शिलोंग, जो मेघालय में पड़ता है। ये बुक है Indian banking in retrospect 75 years of independence. Book किसने लिखा ये? डॉक्टर आशुतोष रारार विकास। परमाणु हथियारों के अप्रसार पर संधि के पक्षकारों का दसवां समीक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया न्यूयॉर्क यूएसए में। उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस किस महान खिलाड़ी की जयंती पर मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद। किस मंत्रालय द्वारा बढ़े चलो अभियान का संचालन किया गया? संस्कृत मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय द्वारा। भारत की पहली समग्र इंडोर शूटिंग रेंज किस भारतीय नौसेना पोत आईएनएस पर लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया आईएनएस कर्ण पर। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी ऋषभ पंत को किस राज्य ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है या चुना है? उत्तराखंड राज्य ने। Thank you for watching this video. आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।